कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका होश्ट आरके और आप देख रहे हैं आरके टेड़ी दोस्तों आस तारीक है अधियर दिसंबर 2019 और कल यहनी दिसंबर 2019 के लिए यहां पर हम लोग निप्टी के आटी स्टॉक के आसिस करेंगे देखेंगे कौन सा इटी स्टॉक कि खड़ा है कहां सब्सक्राइब ले रहा है कोहां रजिस्टेंस ले रहा है कल साल का दोस्तों अंतीम दीन है तो अच्छे को अच्छे से टेड करें तो सबसे पहला है स्टॉक का डेली का चार्ट है डेली का चार्ट देख लेते हैं कैसे चल रहा है दो तो कोई परिशनल बाइंग और सेलिंग की सला नहीं है इस बात को हमें सा याद रहें टेट करने से पहले फ्रैंसे अड़िशे जरू सलामसवा कर लें यहां पर चार्ट है 570 के आज पास की क्लोजिंग आज की हुई है जैसा कि आप देख पा रहें हमारे लिए पोजिशन बना नहीं का जगा जब भी बनता है इसके उपर इस हाई पॉइंट के उपर बनेगा क्योंकि बीच बीच में बहुत ज्यादा रिस्टेंस इसक बनाने के लिए 555 को ब्रेक करेगा तो सेल का पॉजिशन बनता है इनफीबीम तो 52 के ऊपर निकले तो ही एक मामला सेट होता है जहां तक मुझे याद है इनफीबीम का प्राइस 52 अब तो 56 भी हो चुका है काफी अच्छी बात है है ना तो 56 इसने टार्गेट एचिप कर द और 54 के ऊपर 56 का टार्गेट दन हो गया हम पोजिशन अब जब भी बनाएंगे इसके हाय पॉइंट के ऊपर ही बनेगा पोजिशन अभी पहले नहीं बनाएं नीचे आता हुआ अगर आपको यह सपोर्ट लेता हुआ दिखता है अगर मालेते इस सपोर्ट प्राइस के पास तो फिर वहां से एक बाइंग की पोजिशन बनेगी जो 56 के तरफ जाएगा सेल का पोजिशन हम फिप्टी के नीचे बनाएंगे जब फिप्टी के नीचे ब्रेक होगा तो वापस यह 45 बाले रेंज में चला जाएगा अगला स्टोक है इनफोसिस को तो पोजिशनल स्टोक के रूप में भी दिया हुआ हाला कि कुछ IT सेक्टर को लेके खबरें भी आ रही है अमेरिका से कहां कहां से खैर उस पर उतना दिमाग नहीं लगाना है हम लोगों को बस अपने लेवल पैटरन यह सब पर ट्रेड करते हम लोग तो उस पर हम लोग बने रहेंगे अभी भी इनफोसिस अगर इस लेवल को ब्रेक करते तो एक अच्छा मुमेंट आपको देखने को मिल सकता है इनफोसिस में उपर की साइड में अगर यह 740 ब्रेक करता है तो बहुत अच्छा टार्गेट आपको देखके जाएग आप देखें ध्यान से इनफोसिस ने यहाँ पर बिल्कुल आके एक जैसी ही बनाया है सेम रेंज का बनाया लग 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 अगर एक दो केंडल को इग्णूर भी कर दें तो एक जैसी कैंडल देखने को मिलेगी यानि एक रेंज बना लिया ऊपर की तरब में 740 का तो इसने प्रोफित बूक कर लें मैंने रिव्यू करके भी डाल दिया था मैंट्री का कि आप लोग इसके ऊपर प्रोफिट बूक कर लें अभी अब देखिए इस टॉक यहां पर हो सकता एक से दो दिन टाइम बिताए इस टॉक आप आने वाले आपको पोजिशनल देखने को मिल सकता है मैंट्री में नीचे अगर यह वापस से ब्रेक करता है तो यह ही इसका इंपोर्टन सपोर्ट है अभी अगर इसको 780 नीचे अगर यह ब्रेक कर दे आपको बहुत अच्छा है जगह पर बहुत बढ़ी है खड़ा है एक ब्रेक आट का वेट कर रहे हम लोग आपको इतना फास्ट मुमेंट है कि आपको देखते देखते टारगेट व इरुगेट सब्दे के बाहर कर देगा इतना फास्ट चलता ही तो एक बार जैसे ही उपर की तरफ निकले ना अगर उपर 1630 को निकले तो 1650 के टारगेट के लिए फिर पोजिशन बनेगा एनाइटी टेक में और नीचे अगर यह ब्रेक कर देता है 1550 को तो फिर यह वापस से वापस 1480 के टारगेट दिखा सकता है अगला इस्टोक है ओएफ एसस का दोस्त ओएफ एसस इस केंडिल यह एक्शुली ना ट्रेडिंग वाला है लेकिन फिर भी कोई बात नहीं आप लोग अगर ट्रेड करते हैं इस पर तुम्हें तो करूंगा जैसा कि पिछले बार भी कहा था कि 800 के नीचे जाएगा तो एक अगला इस्टोक है बिल्कुल टाटा इलक्सी देखें यह बहुत ही जो कहते हैं प्रूशल लेवल बिल्कुल कूशल लेवल पर यह श्टोक है क्योंकि काफी जादा नजदीक में ही 200 DMA का सपोर्ट है इसको और वहीं सी एक से दो दिन की बाउंस बैक ले रहा है यानि काफी क्रूशल लेवल में अगर यह गलती से भी 810 को ब्रेक कर देता है तो तेज डाउन फॉल दिखाएगा जो की लगभग 780 पर लेजा के चलिए TCS में एक पोजिशन बनाएंगे लेकिन कब जब 2230 को उपर की साइड में ब्रेक करेगा तब 2230 को ब्रेक करेगा एक टार्गेट आपको पुरहन से एचिव करके देगा 2060 तक का एक टार्गेट बन सकता है नीचे अगर सेल का लेवल एक्टिवेट होता है 21070 के नीच लेगा तो एक बार 230 तक के सेल के लिए पोजिशन बन सकता है टेक महिंदरा टेक महिंदरा यह डोजी केंडल है यानि अन्डिशीजन बायर सेलर दोनों कंफ्यूजन तो इसका फायदा उठाई है अगर इसके हाय के उपर निकल जाए कल केंडल यानि कि कल आज का हाय का प्र बाटर रुपय को तो एक बार यह नीचे की लेवल में 775 तक का लेवल आपको दिखा सकता है अगला इस्टॉक है विप्रो दोस्तों विप्रो में भी पोजिशन नहीं बनाएंगे विप्रो आप देखेंगे रौंडिंग बॉटम पैटन तो बना रहा है विप्रो बार बा अगर इंट्राडे में 245 बना जा सकता है विप्रो दोस्तों यह था निप्टी इस्टॉक्स पर मेरा अपना विव अगर पसंद आता है वीडियो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में तब त